बोच्पुरी में इन दिनों नए गायकी के सिरमोर करनलाल यादव का नाम बड़े चर्चों में बना हुआ है क्यूकि आए दिन इनके विवादित गाले जो सामने आ रहे हैं कभी पवन और रक्षरा के रिस्ते को लेकर तो कभी कुछ और जिहां बिहार के सिंगर ने अपने गायकी से तो जैसी बिहार में तेहल का ही मचा दिया है लेकिन अब करणलाल यादव उतर आए हैं खेसारी के पक्ष में बीत दिनों पहले ऐसी खबर आई थी जिसमें ऐसा कहा जा रहा था कि पवन खेसारी को गाली देते हुए सुनाई दे रहे हैं इसी को लेकर करनलाल यादव ने कहा है कि मैं करनलाल यादव मेरे दो शब्द नएक गायकों के लिए जो अभी महौल चल रहा है भोजपुरी सिनेमा में तीन दिन से वो आप लोग भी जानते होंगे तो मैं यही कहना चाहूंगा कि कोई भी कलाकार ना तो किसी के नाम को बदनाम करके हिट हो सकता है और ना ही जातिवादी दिखा कर टिकाओ तब ही बनेंगे जबात की अंदर कला और गुन होगा सौ परतिशत वैसे बात तो करन आपने बलकुल सही कही है इंसान की पहचाण उसके टैलेंट से होती है ना की किसी और से साथ ही जाते जाते बता दें की करन की और भी कई सारे गानों के अल्बम इंदिनों मार्केट में आए हैं जिसमें से एक गाना पढ़े जालू स्कूल में, घुस जालू पुल में की शूटिंग हाली में पूरी की गई है, जो जल्द ही आप लोगों को देखने कबल सकती है Next 9 News Room से ममता की रिपोर्ट